नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको ऐसी चार चीज़ों के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग करके आपका कोलेस्ट्रॉल कभी नहीं बढ़ेगा, ना ही आपको naso me gas होगी, ना ही नसों में ब्लॉकेज होगी, आप स्वस्थ जिएंगे, हेल्दी जिएंगे। दोस्तों, आज हम जिन चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं वो आपको इजीली अपने घर पर ही मिल जाएंगी या फिर आसपास की मार्केट में इजीली मिल जाएंगी यदि आपके घर में नहीं है। दोस्तों, इन चारों चीजों का प्रयोग करके आप अपने कोलेस्ट्रॉल को सही रख सकते हैं, हार्ट को सही रख सकते हैं और अपने जो टॉक्सिन्स हैं आपके शरीर में अंदर उनको बाहर निकाल सकते हैं। आइए जानते हैं उन चार चीजों के बारे में। और दोस्तों, शरीर की ऐसी कोई बीमारी नहीं होगी जो ये कंट्रोल में नहीं कर सकती हैं चार चीजें। दोस्तों, चारों चीजों में से पहली चीज है आंवला। आंवला दोस्तों हमारे लिए काफी फायदेमंद है। यदि आप हर दिन कच्चा आंवला खाते हैं तो इसके पीने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत रहेगी। जूस पीने से दांत और मसूड़े मजबूत रहेंगे। इसके अलावा सांसों की बदबू को भी ये दूर कर देता है। ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए आप आंवले का सेवन करें। ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में ये काफी फायदेमंद है। Diabetes के मरीजों के लिए आंवला एक बेहतरीन फल है, आप इसका यूज जरूर करें। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ चुका है, इसका यूज करने से दोस्तों उनका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में आ जाएगा, शरीर में गंदगी नहीं होगी, इससे त्वचा रोग भी आपको नहीं होगा। इसके सेवन करने से आपकी जो स्किन संबंधी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाएंगी, बालों का झड़ना कम होगा, आंखों के लिए काफी फायदेमंद है, बालों के लिए अच्छा कंडीशनर का काम करेगा, आपके हार्ट को स्ट्रोंग रखेगा, बालों को सफेद नहीं होने देगा समय से पहले, विटामिन सी की कमी नहीं होने देगा आपके शरीर में, गले की खराश में काफी फायदेमंद है। और दोस्तों, anti fungal के गुण भी इसमें है, इसलिए ये हमारे शरीर की ओवरऑल हेल्थ को सही करेगा, पाचन शक्ति को बढ़ाएगा, गठिया के रोग को भी ये सही करेगा और यदि आपको पथरी की समस्या है उसको भी ये ठीक कर देगा। khoon ki kami को दूर करने में काफी हेल्पफुल है। दूसरी दोस्तों औषधि है जो आपको ठीक रखेगी वो है लहसुन। लहसुन काफी फायदेमंद है। लहसुन को आप या तो कच्चा खा सकते हैं या भून कर भी इसका सेवन किया जा सकता है, या फिर आप इसका रस निकाल कर इसका सेवन कर सकते हैं। ये भी हमारे शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, Diabetes को कंट्रोल करता है, टीबी जैसी बीमारियों को ये दूर करता है। सर्दी खांसी हो आप इसका सेवन जरूर करें, आपकी सर्दी खांसी दूर हो जाएगी। कोलेस्ट्रॉल को ये काफी रिमूव कर देता है, bad cholesterol को। दोस्तों, पाचन संबंधी आपको कोई भी समस्या है, pet ke rog है, Diabetes है, उनको सही कर देगा। दोस्तों, आपने इसका सेवन करना है सुबह खाली पेट। यदि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं तो आपका जो बीपी है वो कंट्रोल में रहेगा और शरीर की अनेक बीमारियों को ये ठीक करेगा। और दोस्तों, तीसरी चीज है लेमन और विनेगर। जो लेमन है और विनेगर हमारे शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है। शरीर की साफ सफाई से लेकर लीवर, हार्ट जैसी भयंकर बीमारियों के लिए बहुत ही कारगर है। दोस्तों, महिलाएं इसका सेवन करके अपना वजन कम कर सकती हैं और महिलाएं ही नहीं दोस्तों, जेंट्स होते हैं वो भी इसका सेवन कर सकते हैं अपना वेट घटाने के लिए। वजन कम करने के लिए आपको आधा चम्मच सेब के सिरके को नींबू के रस में मिलाकर सुबह सुबह इसका सेवन करें तो आपका वजन घट जाएगा। यदि और बीमारियों में इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आप इसका खाना खाने के बाद भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका या तो आप खाली पेट यूज कर सकते हैं या खाना खाने के एक घंटे के बाद इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इसका सेवन आप सीधे ना करें, स्ट्रॉ वगैरह की हेल्प से ही इसका सेवन करें, क्योंकि जो विनेगर होता है हमारे दांतों को वो नुकसान पहुंचाता है, तो आप इसका सेवन स्ट्रॉ के साथ करें। दोस्तों, चौथी चीज है क्यूमिन, कोरिएंडर और फैनल सीड यानी जीरा, धनिया और सौंफ। आपने दोस्तों अपने घर में इन सब चीजों को देखा ही होगा। ये ऐसी चीजें हैं जो आपको काफी फायदा देते हैं आपके शरीर की बीमारियों को सही करने के लिए। वजन घटाने की जहां बात आती है तो आप इन तीनों चीजों का यूज कर सकते हैं। या तो इसका काढ़ा बना सकते हैं या फिर इन तीनों चीजों को रात को भिगो कर रख सकते हैं और सुबह इसका पानी छान कर पी सकते हैं। डाइजेशन के लिए काफी फायदेमंद है तीनों चीजें। जीरा दोस्तों बरसाती मौसम में pachan tantra को सही बनाकर रखता है, तो आप जीरे का सेवन भी जरूर करें। सौंफ भी आपको प्राकृतिक चमक देती है, आपकी स्किन को चमका देती है। तो तीनों जो औषधियां हैं वो काफी फायदेमंद हैं हमारे शरीर की बीमारियों को दूर करने के लिए। आप इसका सेवन आफ्टर मील कर सकते हैं, खाना खाने के बाद इसका सेवन कर सकते हैं एक घंटे के बाद। तो आपने चारों चीजों का इस तरीके से सेवन करना है, आपके शरीर की तमाम बीमारियां सही हो जाएंगी। दोस्तों, आंवले का या तो आप पाउडर ले सकते हैं या फिर जूस ले सकते हैं या फिर आप इसको कद्दूकस करके पानी में मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आप इसका सेवन सुबह खाली पेट करते हैं आंवले का, तो आपके शरीर को भरपूर फायदे मिलेंगे। अब आपको बताते हैं कि चारों चीजें आपने किस तरीके से लेनी है और कब लेनी है। दोस्तों, आंवला आप हर रोज खाएं। यदि आपको कोई बीमारी नहीं है, आप स्वस्थ हैं, तब भी आप आंवले का सेवन हर रोज करें, क्योंकि आंवला हमारे शरीर को स्वस्थ बनाकर रखता है। आंवले का कोई नुकसान नहीं है, आप पूरा साल भर इसका यूज कर सकते हैं, हर रोज खाली पेट या फिर खाना खाने के बाद भी आप यूज कर सकते हैं। लेकिन खाना खाने से पहले यानी खाली पेट यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आपको इसके भरपूर फायदे मिलेंगे। वैसे तो दोस्तों आप आंवले का किसी भी रूप में प्रयोग कर सकते हैं, आपको फायदे ही देगा आंवला। यदि आप किसी और रूप में नहीं प्रयोग करना चाहते इसका, यानी आप पाउडर ही लेंगे या जूस लेंगे, तब आपने इसका खाली पेट सेवन करना है। खाली पेट सेवन करने से आपके शरीर की तमाम बीमारियां सही हो जाएंगी।
आंवला तो आप हर रोज लें। दूसरी औषधि है गार्लिक यानी लहसुन। लहसुन को आप दोस्तों खाली पेट लें सुबह, इसको भी दोस्तों आप हर रोज ले सकते हैं। आंवला और गार्लिक दोनों को ले सकते हैं। जैसे कि आप पहले आंवला पानी पिएं और उसके आधे घंटे के बाद आप गार्लिक लें, लहसुन लें। लहसुन आप कच्ची भी ले सकते हैं या फिर भून कर भी इसका सेवन कर सकते हैं। तो हर रोज आपने आंवला और गार्लिक लेना है। और दोस्तों क्यूमिन, कोरिएंडर और फेनल सीड का जो ड्रिंक है वो आप हफ्ते में तीन बार जरूर लें या फिर आप वन वीक इसका सेवन कर सकते हैं। ये आप खाना खाने के बाद ले सकते हैं या फिर पहले भी ले सकते हैं। और लेमन और विनेगर का जो हमने जूस बनाया है वो आप दोनों तरीकों से ले सकते हैं, खाली पेट भी और खाना खाने के बाद भी। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इनका सेवन करना है। लेमन और विनेगर जो वाटर है वो भी हफ्ते में आप तीन बार सेवन करें। दोस्तों आप इन चारों चीजों का यूज करके शरीर के अनेक बीमारियों को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।